दोस्तों, एक ज़माना था जब पति पत्नी शादी करके और एक रिश्ता निभाना शुरू करते थे तो वो कहीं ना कहीं वादे करते थे कि हम सातों जन्मों तक जब भी जन्म लें तो हम एक दूसरे के पति पत्नी के रूप में जन्म लें। समय बदलता गया और जहाँ खेती किसानी से चलने वाला देश भारत था, वो अब नौकरी पैसे वाला भारत बनने लगा। तो अब कुछ सरकारी नियमों में बदलाव भी जरूरी है, क्योंकि रिश्ते तो बनते तो जरूर हैं लेकिन निभते बहुत कम हैं। लॉन्ग टर्म्स तक रिश्ते निभाए नहीं जा रहे हैं। अब रिश्ते चाइनीज माल की तरह हो गए हैं और चले तो जिंदगी भर, नहीं तो चार दिन। अब इसी के चलते सरकार ने एक फैसला लिया है। दोस्तों, आज की हमारी वार्तालाप इसी पर आधारित है। मैं आपका फौजी भाई, आप देख रहे हैं JambhSar Media। आप हमारे YouTube चैनल और Facebook Page पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जरूर शेयर करें और अपने फौजी भाई को प्यार दें। दोस्तों, ये घटना है, भारत सरकार ने भारत के अंदर बढ़ रहे रिश्ते टूटने के केसों की वजह से अब एक फैसला लिया है कि अगर किसी पति पत्नी का रिश्ता टूट जाता है तो उन पति पत्नी के द्वारा अगर गवर्नमेंट जॉब किया जाता है और वो गवर्नमेंट जॉब के अंदर रहते हुए जितना धन अर्जित करते हैं वो तो वो खुद रहते हुए भोग कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई महिला गवर्नमेंट जॉब कर रही है और वो ख़त्म हो जाती हैं और पति से उनकी अनबन हो गई या तलाक हो गया तो उसके धन का आखिर मालिकाना हक किसको मिले? आज तक उसके बच्चों को पेंशन का हक नहीं था। अब केंद्रीय कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह जी, जिन्होंने एक मीडिया को बताया कि पेंशन या पेंशन भोगी विभाग DOPPW ने केंद्रीय सेवा पेंशन नियमों के अंदर बदलाव किया है। अगर कोई महिला गवर्नमेंट जॉब करती है, पति से अनबन हो गई है और वो तलाक ले चुकी है, तो उसकी पेंशन के हकदार उसके बच्चे हो सकते हैं। अगर कोई महिला गवर्नमेंट जॉब करती है और वो विधवा हो गई है, अब उसका कोई नहीं है, तो उसकी पेंशन का हकदार कौन होगा? उसके अंदर भी एक नियम दिया है कि अगर विधवा किसी नाबालिग बच्चे या मानसिक रूप से पीड़ित बच्चों को संरक्षित करती है तो उस महिला के, यानी विधवा महिला जिसके बाल बच्चे नहीं हैं, वो पेंशन भोगी होती हैं और वो ख़त्म हो जाती हैं। वो अगर किसी को संरक्षित करती हैं, जैसे नाबालिग बच्चे या मानसिक रूप से पीड़ित बच्चों को, तो वो उसकी पेंशन के हकदार होते हैं। विधवा महिला अगर ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद में।
लेकिन ये जब तक है, जब तक वो महिला उनकी अभिभावक बनी रहे, अभिभावक बनी रहेगी, यानी कि उन बच्चों की जिसको उन्होंने गोद लिया था वो 18 साल के नहीं हो जाते। अगर बच्चे वयस्क हो जाएंगे तो वो बच्चे उस विधवा माँ के, यानी जिसकी गोद लिया था, यानी दत्तक पुत्र हम जिसको कहते हैं, उनके पेंशन के हकदार वो नहीं होंगे अगर वो 18 साल से ऊपर उम्र के हो जाएंगे तो विधवा महिला के लिए। लेकिन अब सरकार बोलती है कि अगर कोई पुरुष और कोई महिला गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं और उनके रिश्ते ठीक ठाक चल रहे हैं, पुरुष अगर जॉब कर रहा है तो उसकी पेंशन की हकदार उसकी पत्नी होगी, और अगर पत्नी और पति का रिश्ता अच्छा है तो पेंशन की हकदार पत्नी होगी। अगर कोई महिला जॉब कर रही है और पति पत्नी के रिश्ते अच्छे हैं तो पति को भी उस पत्नी के जॉब की पेंशन मिलेगी। लेकिन रिश्ते टूट गए तो उनके बच्चों को भी लाभ आज के बाद में मिलेगा। अभी तक ये नियम नहीं था। आप लोग जरूर ये वीडियो शेयर करें और जरूर जो लोग अगर अपने जीवन में खटास पैदा कर चुके हैं वो अपने बच्चों को अपनी पेंशन का हक आज के बाद दिला सकते हैं। मैं आपको फौजी भाई फिर हाजिर हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।